वरकॉप में कारे करते हमें कारी करने उस वाधा की कारी है के मतारी वहां क्यों होती है एक इस्टिल का मटेरियल है ड्राफ डूसरा मटेरियल है तो इसके पेन और फेस को क्या कर दिया जाता है अब बात करते हैं इसके पार्ट के बनावड देखते हैं यह इस पार्ट का नाम क्या है यह वाला भाग कहलाता है यह वाला भाग इसमें कहलाता है इसमें आते हैं यह मर के अंदर का भाग वाल कि अंडल के अक्रति के अंड़ा कंशिन आता है कि किसे आकरति का होता हैं किसा होता है तो ऑफे दिख रहा है अकने को तो क्या अचे जाता है तो यहां पे यह थोड़ा handle moment करेगा, तो इस moment को रोखने के लिए क्या करते हैं कि हम यहां पे एक chip या weight इसमें लगा देते हैं, जिसको क्या होते हैं, चिप भी बोलते हैं, वेज भी बोलते हैं, पचड भी बोलते हैं, अब एक सवाल आता है, कि इसमें जो eye hole बना हुआ है, इसको अंडाकार क्यों बना है, इसको गोल भी बना सकते हैं, तो इसको अंडाकार बनाने का उत्पेस यह है, कि क्या होगा, जब हम इसको अंडाकार है, इसका save भी कैसा रहेगा, अंडाकार रहेगा, तो जिसके कारण क्या होगा, कि यह handle इस eye hole में घुमेगा, नहीं, अगर रहने के कारण निकलने के भी संभाव ना हो सकती क्यों वजन के बारे कितने 110 ग्राम से साधरन तया कारियों के लिए है ना यह ऐसा नहीं कि इससे ज्यादा वजन के हैमर नहीं पाए जा तभी हम आगे देखेंगे समझना चाहिए इसमें चाहल है इसकी तीन केटेगरी रखेंगी के अगर हलके कारे कैसे कारे हैं गेलुक के लिए 303 ग्राम सभाट है हेंडल की लंबाई कितनी होगी प्रयूक्त कितना होता है तो कितना होता है? दोस्तों के जो प्रता होते हैं एक होता बाल पेन हेमर, प्रॉस पेन हेमर और इस्टेट पेन हेमर चुकि बात जिसमें पेन की आ रही है तो उनके आकरती में परिवर्ट को सिर्फ ना होता है उनके पेन वाले खाल में फेस और हेड इस बागी सारा बाट एके लिया सा गसाओ equal remembrance यह देखो इसकी आफरती आक़नी आ का नाम क्या है ने की हेड न हका हो गया पर नए जो पहने हाख आस रिद्नध हेड आपना क्रोस पैने देखिया बाकी बनावर्ट हम देखें यहां दिखाई दे राइंडल के cross men इसका नाम हो गया किसे बना जाते PayPal इसका प्रह क्रॉस पैंडल कुछ इस डाइब से लगा hyn हो गया शरेट ay उसका इस्तहुत है संकोल किषाट में नालिया बनाते और संकोल में कि सिधार में हमको मोड़ना होता है चाधर को यह वह यहार इनाας होता या गसी नाम होता हैバイ साधुना अपर इस्तमाल करते कि Steve a protile में और भी अधिकी बारे में बात करेंगे को यह और अग्ला है पर क्या नää alleen इसका वज़न होता ही, किसी किसी जग़ा पर 30-10 KG भी दिया होगा नहीं होना और स्ζ-हेंर का वज़न 2-10 KG यह यहुता है इस प्रड़ी स्लेज हेंर स्लेज हेंर के लगवाय होती है को बात कर रहे थे यह कहा है, तो विधन वर स ride के बारे में इस तरह होती है इसमें यहां दो अलग साइज के स्लेज हेमर है अपने पास में इसमें भी हेंडल है वो लकड़ी का लगा हुआ है 2-10 कीजी 3-10 कीजी अलग-अलग साइज के होगते हैं यह स्लेज ह है घन हतोडा भी इसको प्रण देखें मेरे पास में एक soft hammer रखा हुआ है देखने में कुछ इस टाइप का लिए किया जाता है इसका material क्या है पीतल का बनावाट दिख रहा है तो plastic hammer की जो बनावट है वो कुछ इस तरह की होती है इसकी जो body है वो किसकी बनी हुई है और इसके जो face है वो किसके बनी हुई है इसका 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 मेलेट इस प्रकार का दिखाई देता है इसका आगे वाला भाग है ये लखडी का है उसका है पूरा लखडी का बना हुआ कि अगला है प्ला हेमर यहं हम सभी जानते फरोमेट्स है शरत देखने में मिल जाता है इसको किल है किल के बारे में तो ये इसकी बनावथ है ये वाला भाग है और इसके पेण में जो V-save की बात कर रहता है इसको किल को निकाला जाता है इसका यह वाला भाग बीच का पाट यह कहलाता है बौड़ी में अंदर में आई होता है ठीक जट्डा कार बना हुआ है इसमें वेज रखे और यह जो बौड़ी वाला भाग है इसको हाट एंट इंपर नहीं किया जाता है इसके अब यह नहीं करने कारण यह होता है कि जब हैमर से किसी जॉप पे जब हम हमरिंग करेंगे तो इसमें एक सौफ होगा जटका उत्पन होगा वो जटके में क्या होगा कि इसकी पुरी बॉडी को या इस पूरे हैमर को हाड़ कर दिया जाएगा तो जटका कहीं यहां से वहत जाइगा जो कि इसका कंपन कम नहीं होगा तो इसमें ब्रेकेज की बहुत जाएदा समपाव रहता होगी दूट सकता है तो इसे इसमें नुकसान ना हो यह तो नहीं हमरिंग घैएक हो तो यह वाला वाग जो इसमें सॉक आएगा वह यहां पे आखी क्या नुरहे का रिलीज हो जाएंगा दुसरी बात बात करते हैं इसके हैं तो इसका हमेशा किसका बना बना जाता है लगडी का लेकिन नहीं बनाना चीघंडल किसका बनाना चीआ लगडी का हिंडल बनाने सिखा होता है कि जब हम इस्थान पर इस स्ट्राइकिंग करते हैं तो जो कमपन हमारे हाथों में नहीं आगा लोहे का बनाएंगे तो वह हमारे हाथों में कमपन करेगा तीसरी बात हैं में पीछे का सीरा है इससे 15-30 mm छोड़के हैं में करना जी एक इस प्रकार से किसी जॉप की सर्फेस पे चोट मारना क्या कहलाता है है अगर यहां पर मैं अगर पकड़के इस से अगर चोट मारता हूं तो यह कहलाता है चोकिंग ऑपरेशन हैं में हैंडल को यहां से पकड़ा है चोकिंग ऑपरेशन में हैंडल को कहां से पकड़ा जाता